Shefali Shah, प्रशंसित राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता अभिनेत्री जो Delhi Crime जैसे शो और Darlings जैसी फिल्मों में अपने उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए जानी जाती हैं, ने हाल ही में दो साल पहले एक film set पर एक वरिष्ठ छायाकार के साथ एक दुखद मुठभेड़ के बारे में खुलासा किया। हाल ही में एक interview के दौरान Shefali ने मनोरंजन उद्योग में आने वाली चुनौतियों पर प्रकाश डालते हुए अपना अनुभव साझा किया। अपनी यादों में Shefali ने बताया कि एक film पर काम कराने के दौरान फोटोग्राफी के एक वरिष्ठ निदेशक DOP ने पूरी टीम के सामने अनेक बारे में अपमानजनक टिप्पणी की थी। जब निर्देशक ने एक star और Shefali दोनों के शॉट्स लेने की आवश्यकता का उल्लेख किया तो DOP ने बेरहमी से टिप्पणी की, आप क्या सबका shot लेते रहेंगे, क्या अब हम सभी का shot लेते रहेंगे, जिससे Shefali को काफी असुविधा हुई। इस घटना ने Shefali को बहुत प्रभावित किया, जिससे वरिष्ठ छायाकार के प्रति सम्मान की हानि हुई। उन्होंने फिल्मों और शो में वास्तविक जीवन के मामलों से निपटने के दौरान उद्योग में संवेदनशीलता के महत्व पर जोर देते हुए अनेक व्यवहार पर निराशा व्यक्त की। Shefali Shah ने अपने आगामी प्रोजेक्ट थ्री OPHS का भी उल्लेख किया, जो थ्री नवंबर 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज होगी। Film में सह कलाकार जयदीप अहलावत और स्वानंद किरकिरे हैं और इसका निर्देशन अविनाश अरुण ने किया है, जो स्कूल OPH large के लिए जाने जाते हैं। Shefali का स्पष्ट रहस्योद्घाटन उन चुनौतियों और असंवेदनशीलता को उजागर कराता है जो मनोरंजन की दुनिया में बनी रह सकती हैं।